हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अजय सिसोदिया है और आप देख रहे हैं minikube. तो दोस्तों यहाँ पर हम विंडोज़ पर हमने विंडोज़ 10 में हमने minikube इंस्टॉल किया था। तो यहाँ पर हम वॉल्यूम देखने वाले हैं। वॉल्यूम मतलब कि अगर आप कोई प्रोजेक्ट बनाते हैं, पहले मैं यहाँ minikube स्टार्ट कर लेता हूँ। मान लीजिए कोई प्रोजेक्ट हम बनाते हैं तो उसके फोल्डर फाइल्स को हम कंटेनर के अंदर कैसे लेकर जाएंगे वो हमें यहाँ पर देखना है। तो किस तरह से हम होस्ट पाथ वहाँ पर देंगे ये हमें देखना है यहाँ पर। तो मैं दोस्तों यहाँ आपको बता देता हूँ, अगर आप यहाँ ओपन करेंगे, अगर कोड कहाँ है तो मैंने यहाँ पर कोड को सेव रखा हुआ है, आप चाहे तो यहाँ भी कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। सिर्फ आपको ऊपर लिखना हो AsTechEdu और यहाँ पर क्लिक करना होगा। मैंने इस रिपोजिटरी का नाम चेंज किया है। इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा नीचे, तो एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ कॉपी पेस्ट का यूज करूँगा क्योंकि मैं ये समझ के चल रहा हूँ कि आप मेरे वीडियोज़ देख रहे हैं तो यहाँ तक आपको समझ में आता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा इस लिंक पर। तो इसके बाद मैं यहाँ नीचे जाता हूँ और तो दोस्तों एक फोल्डर हमने बनाया है विंडोज़ सी ड्राइव में, मैं बनाऊंगा, वो भी दिखाऊंगा आपको। देखिए ये कोड है सिंपल सा, यहाँ हमारा minikube स्टार्ट हो रहा है अभी। तो दोस्तों यहाँ इतने minikube स्टार्ट हो रहा है तो हम एक बार समझ लेते हैं फिर से। देखिए वॉल्यूम minikube on windows, तो यहाँ पर ये एपीआई आपने डिफाइन कर दिया, एपीआई वर्जन, ओके। काइंड क्या है इसका, पोड है, जैसे पहले से हम करते आ रहे हैं। मेट, मेटा डेटा में इसकी डिटेल आ जाएगी इसमें, तो मैंने नेम वॉल वन ले लिया है, ठीक है। स्पेसिफिक, स्पेसिफिकेशन में देखेंगे तो यहाँ पर एक कंटेनर आ जाएगा, कंटेनर्स, और यहाँ पर एक कंटेनर का नेम होगा वॉल वन, इमेज यूज कर रहा हूँ nginx, और यहाँ पर आप देखिए क्या है, वॉल्यूम माउंट्स, वॉल्यूम माउंट्स, इसके अंदर एक नेम आएगा, यहाँ पर वॉल्यूम का नेम आएगा, और यहाँ पर आएगा जो कंटेनर के अंदर आप मैप करेंगे एस टी, ठीक है ना, कहाँ मैप करेंगे। और नीचे वॉल्यूम्स हमने डिफाइन किया है, नेम है वॉल्यूम का टेस्ट वॉल वन, ठीक है। और नीचे होस्ट पाथ कहाँ पर रखा है आपका जो फोल्डर है, प्रोजेक्ट है, तो वो यहाँ पर आने वाला है, ठीक है। इसमें पाथ किस तरह से देंगे वो हमें देखना है, सिंपल। मैं अभी फिर से इसको बताता हूँ एक बार। तो मैं यहाँ पर नोटपैड ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं कर लेता हूँ कॉपी पेस्ट। तो होस्ट पाथ में क्या करेंगे, यहाँ पर हम सी, देखिए नीचे यहाँ दिया हुआ है सी, ठीक है, स्लैश लगाकर हम आगे चलेंगे। तो यहाँ पर मैंने कॉपी पेस्ट कर लिया है दोस्तों, सिंपल वही काइंड हो गया, मेटा डेटा हो गया, और एक कंटेनर ले लिया nginx की, nginx की हमने इमेज यूज कर रहे हैं। यहाँ पर हमने डिफाइन किया वॉल माउंट, तो कंटेनर के किस, किस फोल्डर से आप मैप करना चाहते हैं, यहाँ प्रोजेक्ट रखा है, तो nginx में मैंने पाथ दे दिया ऊपर, और नीचे हमने होस्ट पाथ में दिया है अपना। यहाँ पर देखो मैं एक डायरेक्टरी क्रिएट करता हूँ यूजर्स के अंदर जाकर, सी ड्राइव के अंदर यूजर्स के अंदर जाकर मैं एक डायरेक्टरी क्रिएट करता हूँ जहाँ पर मैं अपने प्रोजेक्ट को रखने वाला हूँ, चाहे पीएचपी हो या किसी भी कोई भी प्रोजेक्ट हो। यहाँ पर लैंग्वेज में आप इसी तरह से आप करेंगे उसको। वॉल्यूम कुछ नहीं होता दोस्तों, एक बस आप ये कह सकते हैं आपने एक प्रोजेक्ट रखने की एक डायरेक्टरी क्रिएट कर लिया, बस उसका यहाँ पर host path देना होता है, वो आपके ड्राइव में होता है, वो जहाँ प्रोजेक्ट आपका रखा होता है। मैंने सी ड्राइव में रखा यूजर्स के अंदर और के एट्स के एट्स के अंदर मैंने उसको एक लिनक्स नाम की फाइल मैंने यहाँ पर कर लिया है सेव। तो देखिए ये पाथ देखिएगा ढंग से, सी सी ड्राइव के अंदर यूजर्स और यूजर्स के अंदर k8s नाम का फोल्डर है। इस तरह से यहाँ पर पाथ देना है, ठीक है। यहाँ पे कॉलन नहीं लगाना है, सिंपल फॉरवर्ड स्लैश लगाना है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले पोर्ट कैसे क्रिएट करते हैं वो आपको आता है, ठीक है। सिंपल पोर्ट को क्रिएट करना है तो मैं cube C T L get all कर लेता हूँ, तो ये जितनी भी सर्विसेज है वहाँ शो कर देगा। अभी हमारा कोई भी पोर्ट शो नहीं हो रहा है, तो चलिए हम लिखते हैं cube C T L go pod, और यहाँ पर देखिए कोई भी अभी पोर्ट नहीं है, तो नो रिसोर्सेज है। मैं यहाँ पर डायरेक्टरी में देख लेता हूँ फिलहाल अभी k8s की जो डायरेक्टरी यहाँ पर मैंने ओके, तो मैं अब लिख लेता हूँ क्यूब सी टी एल अप्लाई और माइनस एफ, और जो मैंने फाइल बनाई थी हो, होस्ट, ठीक है, होस्ट वॉल वन, जैसे मैं एंटर करूँगा, ठीक है, यामल फाइल को, तो पोर्ट क्रिएट हो जाएगा। मेरे देखिए दिखा रहा है पोर्ट क्रिएट हो गया, नेम है उसका वॉल वन। तो मैं यहाँ पर गेट ऑल कर लेता हूँ। तो अब यहाँ पर जो पहले नो रिसोर्स दिखा रहा था, अब यहाँ पर आपको एक पोर्ट भी शो कर रहा है, one by one pod running है आपका। तो पोर्ट के अंदर मेरा कंटेनर है nginx का, उसमें हमें जाना है जहाँ पर हमने वॉल्यूम को मैप किया था। तो मैं क्यूब सी टी एल एग्जैक्ट का यूज करूँगा, क्योंकि आपको डॉकर, डॉकर में भी आपने कमांड यूज करते हैं, और मैं हाइफन आई टी करूँगा इंटरेक्टिव मोड, उसके बाद में वॉल्यूम का पोर्ट का नेम दूंगा, उसके बाद में हाइफन हाइफन बिन और बैश। तो मैं इसको ठीक कर लेते हैं, पोर्ट का नेम नहीं आएगा, ठीक है। देखिए हम कंटेनर के अंदर आ चुके हैं, ठीक है। तो पोर्ट के अंदर कंटेनर है, वहाँ आ चुके हैं। मैं अब जी यहाँ देखता हूँ यूजर शेयर nginx और एच टी एम एल। देखिए यही बनाया था हमने, इसी के साथ मैप किया था जो हमने एक फोल्डर था host path, बिल्कुल। तो nginx के कंटेनर में आप देख सकते हैं ये जो आपने यहाँ पर सेव किया होता सी यूजर्स के अंदर k8s के अंदर फाइल, वो वहाँ पर शो हो रही है। तो इस तरह से हम मैप कर लिया। जो भी अब आप काम करेंगे सी ड्राइव यूजर्स और k8s के अंदर, वो सारा का सारा आप अपने कंटेनर में देख पाओगे। तो इस तरह से आप काम कर सकते हो। मैं यहाँ पर एक फाइल और बना लेता हूँ जिससे थोड़ा और समझ में आ जाए, और फिर मैं इसको कंटेनर में जाकर देखता हूँ जहाँ पर हमने अपने देखिए यूजर्स शेयर और nginx H T M L, देखिए यहाँ पर आप देख पाएंगे फाइल। तो इस तरह से हम अपने कंटेनर के अंदर अपने प्रोजेक्ट को हम इंसर्ट कर सकते हैं। आप कह सकते हैं इंसर्ट करना या एग्जैक्ट आप जो कर ही रहे हैं वही मतलब है कि प्रोजेक्ट के साथ मैप कर रहे हैं। सिर्फ आप यहाँ पर काम कीजिएगा प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट के साथ, वो कंटेनर में शो होगा। तो ये था वॉल्यूम दोस्तों, ये बेसिक था।